हेलो दोस्तो मैं परमीला दियाल अपनी चांद यू एंड मी में आपका फिर से स्वागत करते हूं आज हम बात करेंगे कि हमें अपनी डेली यूज लाइफ में कभी भी दूसरों से कुछ चिज़े मांगनी नहीं चाहिए या दूसरों की कुछ चीज़े हमें अपनी लाइफ में यूज नहीं करनी चाहिए ये चीज़े हमें निर्दंता की तरफ ले जाती है या हम कभी भी सक्सेस्फुल नहीं हो पाती ऐसी कौन सी चीज़े हैं जो हमें दूसरों से मांगनी नहीं चाहिए दूसरों की चीज़े यूज नहीं करनी चाहिए, जानिये मेरी इस वीडियो की मादम से, दूसरों के बिष्टर पर ना सोए, हाँ दोस्तों हमें कभी भी दूसरों के बिष्टर पर नहीं सोना चाहिए, ऐसा करने से जिवन में आर्थिक समश्या आती है, दूसरा क्या न करें? हमें दूसरों से कभी भी वस्तर मांग कर नहीं पहने चाहिए जिस परकार दूसरों के बिश्तर पर नहीं सोना चाहिए उसी परकार हमें कभी भी किसी से कपड़े मांग कर नहीं पहने चाहिए यह सुब नहीं होता तीसरा, क्या न करें दूसरों की गाड़ी प्रियोग मेंने लाई हम कभी-कभी अपनी डेली उज लाइफ में य academics करते हैं कि दूसरों की गाड़ी मांग लेते हैं और उसे खूब अच्छे से इंजोय करते हैं लेकिन क्या आपको पता है यह है आपकी मेहनत पर पानी फेर देता है हमें दूसरों की गाड़ी मांग कर नहीं चलानी चाहिए ऐसा करना खुद अपने को नुक्षान पहुचाना होता है इससे खुद के धन की अक्स्ति होती है दूसरों से कभी धन ने मांगे दूसरों से धन मांगना या उसका गल्त परियोग करना या दूसरों से धन चीनना यह सब एक बेमानी की पहचान होता है ऐसा नहीं करना चाहिए ऐसे लोगों के धन ऐसे लोगों के धन में या घर में पाजवा हम क्या मैं करें प्राइस्टरी से रिष्टा दोस्तों स्वंसाधी सुधा ओते विए अगर हम किसी प्राइस्टरी से रिष्टा रखते हैं तो वह हमारे आने वाले समय में आर्थिक स्धितिर पर चोट पहुंचा सकता है जिसका हर जाना आपको पूरी जिन्दगी भर भुगतना पड़ सकता है दोस्तो ऐसी और भी मैतोपुन जानकारिया लेने के लिए आप हमार जन को लाइक कीजिए अपनी दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और सस्क्राइब करना तो बिल्कुल मत भूली अगर आपके पास कोई कमेंट है तो नीचे बोक्स में छोड़ सकते हैं